शुबोदय बच्चों ऐसे हैं आप मैं मानती हूँ आप सब ठीक हैं तो पिछले की कक्षा में मैं आपको वर्नमाला और वर्नमाला के अंतरकत स्वर व्यंजन सम्झित्ताक्षर और इसके साथ सब मात्राय के बारे में भी बताई थी और आज की कक्षा में मैं हिंदी व्यादारक में बचन के बेब बताई के लिए आई हूँ तो पहला बच्चों हिंदी में बचन का अर्ध ये होता है कि कहना या बताना इधर या का अर्ध क्या है या का आर्ध भुलो तो आपको बताई में और लेदा तो वचन का अब्दिय होता है कि कहना या बताना कहना कहना मेंटे चपटम बताना ते लिए परचटम तो वचन का अर्द क्या है कहना या बताना तो यह तो समझ गये है न वचन का अर्द क्या यह होता है कि कहना या बताना वचन युका अर्द में इंटमा हुद इंदिलों आंटे कहना लेगा बताना कहना आण्टे इंटी जर्पड़ा बताना आणटे इंटी तेलिया पर्चड़ा आणटे रंडुकूडा समाना आथ का तो ये चोड़ दो, वचनका अर्द हो गएा, तो कहना ये बताना तो व्याकरण में इसका अर्ध है तो हिंदी व्याकरण में ये वचन का अर्ध है संक्या वचन क्या है व्याकरण में वचन का अर्ध होता है कि संक्या वचन तो इसका संख्यम्त रूप है वचन संख्या वच्छन अनबड़े टेट मैंटी व्याकरनम लो, हिंदी व्याकरनम लो, वच्छन की संख्या वच्छन अनबड़े टेट मैंटी पेर। यह दानि संख्षियत रूपमें वचननि आंट्टुन नाम, तो संख्या तो आपको मालों में number यह, number, संख्या आंटी एंटी रहा? संक्यन कूर्च चपपदी दानी संखिप्त रूप में बचन अनी अन्तिता है तो बचन के बेद में हम आज बचन का अद्धबताई में और व्याकरन में इसका अर्दि क्या है उसका संखिप्त रूप क्या है तो ये चोड़ दो तो समझ गए हैं आप बचन तो हिंदी वचन में फिर हिंदी वचन में वचन को दो प्रकार होते हैं हिंदी में वचन दो प्रकार के होते हैं मरें हिंदी लोग वचन एन्नी रखालगा हुंदी रेंडू रखालगा हुंदी एक वचन बहु वचन उपटी, singular number और दूसरा बहु वचन, cruelal number एक वचन, बहु वचन वचन के बेज कितने हैं इंदी में? वचन के बेज कितने हैं? दो है एक है एक वचन और दूसरा बहु वचन ठीके बच्चा, अब मैं वचन के बेज वचन के बेद में कितने प्रकार हैं दो प्रकार के एक हैं एक वचन और दो हैं बहु वचन इन इंग्लीश हो singular number बहु वचन प्लूरल लेंगर एक वचन अब मर्यों बहु वचन अब मैं पहली एक वचन के बारे में समझाती हूँ एक वचन बचन एक वचन से कहते हैं कि शब्ड के जिस रूप से किसी एक वस्तू एक वस्तू एक व्यक्ति या एक पदाद का बोध हो उसे हम क्या कहते हैं एक वचन कहते हैं समझे बचन शब्ड के जिस रूप से शब्डी आने क्या है वड़ पदम या एक पदार्थ जैसे उदहर हम क्या है बच्छा कुट्टा, कुवा, माला, आंख, नारी, पुस्तक, आधी आधी कार देखें के गोदला एक एक्सेट्रा बच्छेवल तो उका पिल्लवाव। कुट्टा, उका कुपका, कुवा, खागी, माला, दंडा, आंख, कन्णू, नारी, स्त्री या मनिला पुस्त, पुस्तक, पुस्तक, इवन्दी एणटी चूड़न, बच्चा, यानने एक्ट्टी ये माला बचा रहे हैं, कुट्टा, कुवा, इवन्दी इपुड, एणटी, मानवु या जन्टू, वेक्ट्टि की समुदार इचिनेट कांटी, वेक्टि वाच्चर सन्याई, बच्चा, कुथ्टा, कव्वा, अमडेटेर्वंटी, कट्थिली उरिंच तेरिया बरुस्तुन्ना इला, बट्टी दान्गों एंटी महिली, ओकोकटे, बच्चा, एक बच्चा, एक कुथ्टा, एक कव्व, खीके बच्चा, इधर देत्ये माला, माला वोल्गुनिया, दंड आंक, कंडू, नारी, महिला, पुस्तक, पुस्तकों, बट्टी गुरींच गानी, पदार्था गुरुंच गानी, उककर, एंत बच्चा, एंत बच्चा, एक वस्तु, या बट्टी, या पदार्था कवोध्य उसे, एक कोच्चा न देते हैं, जिसमें उदाहारं पने बटा यह सब, ओके ठीके बच्चा, फिर आगे यह बहुँच्च, बहुच्च के अंदर कतर, शब्द के जिस रूप से, अनेक वस्तु, अनेक ध्यान देना इधर, इधर एक हैं, इधर अनेक, अनेक वस्तु, व्यक्तियों, या पदार्थों का बोद हो, उसे क्या कहते हैं, इधर देखिये, अनेक वस्तु, एक से बिना, एक से बढ़कर, उकटिकंटे, एक हुआ, वस्तुर काने यानदी, उकरिकंटे, एक हुआ, व्यक्तुर काने यानदी, पदार्था अनेक वस्तुर काने यानदी, पदार्था अनेक हैं, बच्चे पिल्ललू, लेदा बालूरू, कुत्ते कुक्कलू, कव्वे काकुलू, मालाये दंडलू, आंके कन्नुलू, नारिया स्त्रीलू लेदा महिललू, पुस्तके पुस्तकालू, आधि मदलेनु। तो इदर ध्यान दीजीए बच्चो, इदर एक वचण में एक वस्तु, एक वच्ति, एक पतार्द का बोध हुए तो उसे आंग, एक वच्चन कहते हैं। और बहुवचन में येक से बिना अनेक वस्तु अनेक बतार दनेक व्यक्ति के बारे में बता लिया तो उसके वाम मुंसे क्या के बहुवचन कहते हैं इधर देखिए बच्चा एकवचन है, बहवचन क्याने बच्चे, फिर कुट्टा एकवचन है, बहवचन में क्याने कुट्टे, कवव एकवचन है, कववे बहवचन है, माला एकवचन है, माला एकवचन है, आंख एकवचन है, आंखे बहवचन है, नारी एकवचन है, नारि ने पुस्ट के एक वचन हैं पुस्त के बहुचन हैं समझगें ना बच्चे है बच्चे आप वचन के बेल के बारे मैं आप सम्झाए अब ग्रोकारी किये? ग्रोकारी दे रही होंँए, ग्रोकारी में बएक वचन, बहु वचन के कुछ श्यब्द लिको एक वच नंगुरिंची, बहु अच नंगुरिंची, तेरीटट वणकी, पादालंकी, पुनुपादालंकी राइवाँवण चप्ति लाँ ओके ना, कि कि ये बच्छा दनीवार